नमस्कार मैं मनीश बहासिंग का श्वाश्वत योगा से इस समय कुरोना संक्रमन तेजी से लोगों को अपना सिकार बना रहा है इसमें लोगों को साहसों से सम्बंदित समझ से आए ज्यादा हो रही हैं ऐसे में योगा आपके लिए बहुत कारगर साबित हो सकता है नेमित तोर पर योगासन का अभ्यास करने से संक्रमन से बचाव में मदद मिलती है इसलिए आप अपने दिन चर्या में योग को सामिल करें योग ना केवल आपके फेफ्रों को मजबूत बनाता है बल्कि आपके रोग प्रदीरोधक्षमता को भी बढ़ाता है आज की अभ्य सजा करने स्पेख्ष योग किए अभ्यास सजा करने जा रहा है पहले अभ्यास के लिए डोनौच हाथों को सामने की उयोर लाएं अथेलिया एक दूसरे को फेशिंग jadi और दोनौच हाथों को पीछे की और लेकर की जाएं पर जोभी करेंगे श्योंरद अट को नस्दीक ल आप लेते हुए दोनों हाथ पीछें आम्स मूव्मेंट को अपनी सासों के साथ संक्रनाइज करें सास छोड़ते हुए दोनों हाथों को सामने इस अभ्यास को आप पाथ से दस बार करेंगे पाथ से दस बार होने के बाद आप रिलाक्स करें ग्वीत यह अभ्यास के लिए तयार हो जाएं जिते हैं अभ्यास में दोनों हाथों को सामने की ओर लाएंगे अथेलिया जबीन की ओर इस अभ्यास को मैं साइड़ वेस करके दिखाता हूं आपको सास लेते हुए दोनों हाथों को ऊपर की तरफ लेके जाना है हाथों को थोड़ा सा कान के पीछे हाथों को ऊपर खीचे सास छोड़ते हुए दोनों हाथों को कंधे की सीधा में सास लेते हुए दोनों हाथ ऊपर क्यवनी को सीधा रखे सास छोड़ते हुए दोनों हाथों कि फासे हर्ड करने के बाल दोनों हाथ व awhile को नीचे लाए रहे करें मुझेल अब एंगाइब है कि आप साथ को लंबा करें को अपने आम को आप सांसतीças क्यंट है इसी के दूसरे अभ्यास में दूई ती चारन में दोनों हाथों को शरीर के बगल में रखें सास लेते हुए साइड से दोनों हाथों को ऊपर ले करके जाएं दोनों हाथों को नमस्कार में लाएं आपस में टच करिए हाथों को ऊपर खीचें सास छोड़ते हुए दोनों हाथों को वापस जमीन पर लाएंगे सास लेते हुए दोनों हाथ ऊपर सास छोड़ते हुए दोनों हाथ वापस जमीर तोटल पात से दस राउंड करना है पात से दस राउंड करने के पाद आप रिलाक्स करेंगे कि तीजुने अभ्यास में दोनों हाथ को कंढ़े की लाइन में लाएंगे यहां से सास छोड़ते हुए लथ वाले हाथ को राइड पर राखके राइड वरा हाथ वाले फुट करें पीछे मीर की अलगे यागनлять सास छोड़ते हुए процесс जाएंगे लेप स्कसमें ट्विस्टर कर पीछे देखें सास लेते हुए सेंटर में आएंगे सास छोड़ते हुए राइट साइट सास लेते हुए सेंटर सास छोड़ते हुए लेफ्ट साइट सास छोड़ते हुए लेते हुए सेंटर पात से दस राउंड करना है पात से दस राउंड करने के बाद हाथों को नीचे ल तो आप सीधा बैठेंगे, स्लाउच नहीं करेंगे, बाक को राउंड नहीं करेंगे, इसी अभ्यास को मैं एक पर आपको साइड से दिखाता हूं, सास लेते हुए, दोनों हाथ कंदे की सीध में, सास छोड़ते हुए, राइट हाथ पीछे, लेफ्ट हाथ राइट घुटने सास लेते हुए, दोनों हाथ कंदे की सीध में, सास छोड़ते हुए, लेफ्ट साइड ट्विस्ट, सास लेते हुए, सेंजर, राइस, आपको इस अभ्यास को धीरे-धीरे करना है, सासों के सास इनको नाइस करना है, और सासों को लंबा करने का प्रेयास करना है, तीनों बेसिक है, बहुत ही सरल है और अत्यादिक प्रभावी है, आप सभी कर सकते हैं, आप तीनों अभ्यास को खड़े होकर या फिर चेर पे बैठ के या फिर नीचे जमीन पर बैठ करके कर सकते हैं, इस अभ्यास को करने के पहले बस यह ध्यान रखे कि आपका पेट खाली है, जैसा पीछले वीडियो में कहा था, दैनिक अभ्यास बहुत महत्पूर्ड है, यहां तक की केवल, दस मिनट के निमेत अभ्यास से भी आपको परिनाम मिलेंगे, ध्यान रखे कि योगा अभ्यास चिकित्सा उपचार का विकल्प नहीं है, अगर आप अस्वस्त हैं, तो डॉ योगा का अभ्यास करें, एक प्रसिचित्ति, सिक्षक्य देखरेक में ही, योग को सीखना और उसका अभ्यास करना महत्पूर्ड है, आपसे अगले वीडियो में मुलकात होगी, तब तक के लिए धनिवाद, झाल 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 झाल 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 झाल